हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 17 January से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कॉट है। राह ढूंढोगे अगर तो रास्ते भी मिलेंगे, मंजिलें खुद चलकर नहीं आती। तो इसी मोटिवेशनल कॉट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, who has released the book title Revolutionary the other story of how India won freedom in New Delhi? किसने नई दिल्ली में Revolutionaries the other story of how India won freedom नामक जो पुस्तक है इसका विमोचन किया है? तो ये किया गया है अमित शाह के द्वारा। 20 का करेक्ट आंसर है। डिटेल से हम इसके बारे में बात करें तो ये यूनियन होम मिनिस्टर है अमित शाह और इन्होंने नई दिल्ली के अंदर जो Revolutionaries the other story of how India won its freedom जो नामक पुस्तक है इसका विमोचन किया है। और गृह मंत्री ने कहा है कि किताब के शीर्षक के अंदर अन्य कहानी शब्द पुस्तक का सारांश है जो स्वतंत्रता संग्राम में विभिन्न अन्य लोगों के योगदान के दूसरे परिप्रेक्ष्य को प्रस्तुत करता है, क्योंकि एक कथा के तहत एक कहानी को सार्वजनिक रूप से स्थापित किया गया है। इतिहास लेखन और शिक्षा के माध्यम से जनता पर एक नजरिया थोपा गया है। संजीव सान्याल की जो किताब है Revolutionaries the other story of how India won its freedom इतिहास के कई पहलुओं के बारे में बात करती है और ये जो बुक है ये उन क्रांतिकारियों के बारे में अधिक बात करती है जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और ब्रिटिश राज के विरोध के हिंसक लेकिन साहसी कार्यों ने उन्हें यह एहसास कराया है कि अब भारतीयों पर उनका नियंत्रण नहीं है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, where has the US government announced funds for the conservation of zero six Pagoda tombs? अमेरिकी सरकार ने कहा कि जीरो छह पेघा मकबरों के संरक्षण के लिए फंड देने की घोषणा की है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये हैदराबाद के लिए की गई है। ए इसका करेक्ट आंसर है। हैदराबाद में 18वीं से 19वीं शताब्दी में निर्मित छह पेगाह मकबरों के संरक्षण और बहाली के लिए अमेरिका के द्वारा दो लाख पचास हजार डॉलर सांस्कृतिक संरक्षण के लिए अमेरिकी राजदूत कोष के द्वारा ये जो वित्तीय सहायता है ये प्रदान की जाएगी। इस परियोजना को Aga Khan trust for culture के द्वारा लागू किया जाएगा। पेगाह मकबरा परिसर पुरातत्व विभाग तेलंगाना सरकार का एक संरक्षित परिसर है। पेगाह जो मकबरा है या मकबरा शम्स अल उमरा पेगा परिवार के कुलीनता से संबंधित एक मकबरा है, जिसने हैदराबाद के निजाम आसम जाही वंश की सेवा की थी। और इस मकबरे का जो निर्माण का काम है ये सत्रह के अंदर नवाब तेग जंग बहादुर ने करवाया था। फिर बाद में इसके निर्माण कार्य में उनके बेटे आमिर ए कबीर प्रथम ने हाथ बटाया और ये अपनी वास्तुशिल्पीय बनावट के लिए भी जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि मकबरे की जो वास्तुशिल्प शैली है ये पूरे विश्व में बेजोड़ है। मकबरे को संगमरमर के चूने से सजाया गया है और इसमें ग्रीक, पार्शियन, मुगल, राजस्थानी, आसिफ जाही और दक्कनी वास्तुशिल्प का मिश्रण देखने को मिलता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, which state has entered the Guinness Book of World Records for scoring goals? किस राज्य ने गोल करने के लिए Guinness Book of World Records में नाम दर्ज कराया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये कराया है केरला ने, इसका करेक्ट आंसर है। केरल ने मलप्पुरम के जिले पयनाड स्टेडियम में फुटबॉल के ड्रीम गोल पेनल्टी शूटआउट में 12 घंटे के अंदर साढ़े चार हजार पेनल्टी किक लगाकर Guinness Book of World Record में अपना नाम दर्ज करा लिया है। पूर्व भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी यू शराफ अली ने पहली किक सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट पर लगाई, जबकि आखिरी जो किक है ये युवा मामलों और खेल राज्य मंत्री वी अब्दुल रहीमन ने शाम सात बजकर अड़तीस मिनट पर लगाई। फुटबॉल प्रेमी, छात्र, शिक्षक सहित अनेक लोग पेनल्टी किक लगाने के लिए कतारों में खड़े थे। राज्य के युवा मामलों और खेल मंत्रालय के द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में Guinness Book of World Records का प्रतिनिधित्व करने वाले अधिकारी उपस्थित थे। मलप्पुरम इवेंट के 2500 पेनल्टी किक लगाने के जर्मनी के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। फोर नंबर क्वेश्चन है, where has Prime Minister Modi launch the M V Ganga Vilas cruise? प्रधानमंत्री मोदी ने कहा एम वी गंगा विलास क्रूज का शुभारंभ किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इसका जो शुभारंभ है ये वाराणसी के अंदर किया गया है। 20 का करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास और टेंट सिटी के उद्घाटन कार्यक्रम में शामिल हुए हैं। इसके दौरान उन्होंने उत्तर प्रदेश के वाराणसी और असम के डिब्रूगढ़ के बीच दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास को हरी झंडी दिखाई है।
इसके बाद में प्रधानमंत्री ने हल्दिया मल्टी मॉडल टर्मिनल और उत्तर प्रदेश और बिहार की सामुदायिक जेठी का उद्घाटन किया। इसके साथ ही उन्होंने गुवाहाटी में पांडु टर्मिनल में एक जहाज़ मरम्मत सुविधा और एक एलिवेटर रोड का लोकार्पण भी किया। एमवी गंगा विलास जो है, ये इक्यावन दिनों में भारत के पाँच राज्यों और बांग्लादेश के कुछ हिस्सों से लेकर 3200 किलोमीटर की यात्रा करेगा और ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी से अपनी यात्रा शुरू करेगी और बांग्लादेश होते हुए असम के डिब्रूगढ़ पहुंचेगी। राष्ट्रीय राजमार्ग वन को जोड़ने के अलावा, जिसमें ब्रह्मपुत्र पर गंगा और राष्ट्रीय जलमार्ग दो शामिल है, क्रूज 27 नदी प्रणालियों को पार करेगा। इसमें सभी लग्जरी जो फैसिलिटी है, इसके साथ में 36 जो टूरिस्ट है, इसकी कैपेसिटी वाले ये 18 सुइट इसके अंदर है। और यूपी पर्यटन विभाग के एक अधिकारी के अनुसार स्वीट्स में सुखदायक अंदरूनी भाग है जो फ्रेंच बालकनी, एलईडी टीवी, तिजोरिया, स्मोक डिटेक्टर, कन्वर्टिबल बेड जैसी कई फैसिलिटीज़ इसके अंदर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है which IIT has started India's largest student run festival Sarang? Bharat का सबसे बड़ा छात्र संचालित जो उत्सव है सारंग, किस आईआईटी ने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये शुरू किया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। बीस का करेक्ट आंसर है। आईआईटी मद्रास के निदेशक प्रोफेसर कामकोटी ने कहा है कि छात्रों के द्वारा आयोजित भारत के सबसे बड़े फेस्टिवल सारंग 2023 का आयोजन किया जाएगा और इसमें देश के 500 से अधिक कॉलेजों के जो स्टूडेंट्स हैं ये पार्टिसिपेट लेंगे। कोविड महामारी के कारण तीन साल के जो ड्यूरेशन है इसके बाद में इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है। उन्होंने बताया है कि इस महोत्सव के अंदर अस्सी हज़ार से अधिक जो स्टूडेंट्स हैं ये पार्टिसिपेट ले सकते हैं और इसमें सौ से अधिक प्रकार की जो खेल है और जो प्रतियोगिताएँ हैं ये आयोजित की जाएगी। सारंग आईआईटी मद्रास का वार्षिक सामाजिक और सांस्कृतिक ये फेस्टिवल है और ये पाँच दिनों का ये फेस्टिवल होता है जो आमतौर पर हर साल जनवरी के दूसरे वीक के अंदर मनाया जाता है। सारंग भारत का दूसरा सबसे पुराना कॉलेज फेस्टिवल है और इसकी स्टार्टिंग जो है ये मार्डी ग्रास के नाम से कुछ प्रश्नोत्तरी और संगीत कार्यक्रमों से हुई थी। इसके बाद में सारंग नाम अपनाया जो धब्बेदार हिरण के लिए संस्कृत है, जिसे आमतौर पर आईआईटी मद्रास परिसर में देखा जाता है।
सिक्स नंबर क्वेश्चन है, which country has increase the retirement age from 62 to 64? किस देश ने सेवानिवृत्ति की जो उम्र है ये बासठ से बढ़ाकर चौसठ कर दी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये फ्रांस गवर्नमेंट ने कर दी है। फ्रांस गवर्नमेंट ने 2030 तक सेवानिवृत्ति की जो आयु है, रिटायरमेंट की जो एज है, ये बासठ साल से बढ़ाकर चौसठ साल करने की घोषणा की है। फ्रांसीसी प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बॉर्न ने कल पेरिस के अंदर एक संवाददाता सम्मेलन में निर्णय की घोषणा की है कि इसे देश की पेंशन प्रणाली को आर्थिक रूप से संतुलित करने के उद्देश्य से सुधार के रूप में वर्णित किया है। फ्रांसीसी गवर्नमेंट ने तर्क किया है कि लोग पहले की तुलना में अधिक समय तक जीवित रह रहे हैं और आर्थिक रूप से मजबूत होने के लिए अधिक काम करना पड़ता है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, which state government is organizing a virtual book fair for its schools? कौन सी राज्य सरकार अपने स्कूलों के लिए वर्चुअल बुक फेयर का आयोजन कर रही है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये कर रही है दिल्ली गवर्नमेंट। दिल्ली सरकार के द्वारा दिल्ली के सरकारी स्कूलों के लिए गुरुवार को वर्चुअल मेगा बुक फेयर का आयोजन किया गया है और मेगा बुक फेयर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से शिक्षा निदेशालय के स्कूल अपने पुस्तकालयों के लिए बेहतरीन किताबों को चुन सकेंगे और वे पब्लिशर्स को ऑनलाइन ऑर्डर दे पाएंगे और जो बुक्स है ये स्कूलों तक पहुंच जाएगी। सरकार के अकॉर्डिंग इससे समय की काफ़ी बचत होगी और जो पूरी प्रोसेस है ये काफ़ी पारदर्शी बनी रहेगी। इसमें 340 पब्लिशर भाग ले रहे हैं और इसके अंदर 8000 जो बुक है ये शामिल है। दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि दिल्ली देश का पहला ऐसा राज्य है जहां सरकार के सभी स्कूलों के जो टीचर्स हैं, जो बच्चे हैं, ये अपनी पसंद से अपनी लाइब्रेरी के लिए जो बुक्स है इसको सेलेक्ट कर सकते हैं हर साल। एट नंबर क्वेश्चन है, Who has inaugurated the School of Logistics, Waterways and Communications in Agartala? किसने अगरतला में लॉजिस्टिक्स, जल मार्ग और संचार स्कूल का उद्घाटन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये सर्बानंद सोनोवाल के लिए के द्वारा किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। ये केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्री है सर्बानंद सोनोवाल और इनके द्वारा त्रिपुरा के मुख्यमंत्री डॉक्टर माणिक साहा के साथ में बुधवार को अगरतला में लॉजिस्टिक्स, जल मार्ग और संचार स्कूल का इन्होंने उद्घाटन किया है। स्कूल परिवहन और रसद क्षेत्र में जो विश्व स्तर के विशेषज्ञ बनने के लिए क्षेत्र की प्रतिभा के समृद्ध पुल को सक्षम करेगा। और सोनोवाल ने कहा है कि पूर्वोत्तर की वादा की गई आर्थिक क्षमता को अनलॉक करने के लिए स्कूल हमारे समृद्ध जलमार्ग के साथ मानव संसाधनों की जन्मजात क्षमता को ये सक्षम करेगा।
रसद, संचार और जलमार्ग केंद्र व्यवसायों, निर्यातकों, आयातकों, वाणिज्य और उद्योग मंडलों, स्थानीय उद्यमियों, पर्यटक संचालकों आदि जैसे हितधारकों के लिए अध्ययन, अनुसंधान, प्रशिक्षण, कार्यशालाओं, संगोष्ठियों के संचालन में सुविधा प्रदान करे। नाइन नंबर क्वेश्चन है, Shanti Kumari has been appointed as the first woman chief secretary of which state? Shanti Kumari को किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो ये बनी है तेलंगाना की। तेलंगाना हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार जो वरिष्ठ आईएएस ऑफिसर है ए शांति कुमारी को तेलंगाना का जो चीफ सेक्रेटरी है ये अपॉइंट किया गया है और ये 1989 बैच की आईएएस ऑफिसर है। शांति कुमारी तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। कार्यभार संभालने के बाद महिला आईएएस अधिकारी ने मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव से मुलाकात की है। तेलंगाना की मुख्य सचिव नियुक्त किए जाने वाली ए शांति कुमारी समुद्री जीव विज्ञान में ये पोस्ट ग्रेजुएट है। उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका में एमबीए किया और दो साल तक संयुक्त राष्ट्र के कार्यक्रमों में भी काम किया। अपनी तीन दशकों की सेवा के दौरान शांति कुमारी ने शिक्षा, स्वास्थ्य, गरीबी उन्मूलन, कौशल विकास और वन विभागों में विभिन्न पदों पर भी काम किया है। टेन नंबर क्वेश्चन है, Which country has appointed Sonia Guajajara as the first minister of the Ministry of Indigenous Peoples? किस देश ने सोनिया गुजाजारा को स्वदेशी लोगों के मंत्रालय के पहले मंत्री के रूप में नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये हुई है ब्राजील के अंदर। ब्राजील के राष्ट्रपति Luiz Inacio Lula da Silva ने सोनिया गुजाजारा को स्वदेशी लोगों के नए मंत्रालय के पहले मंत्री के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की है। सोनिया गुआजाजारा व्यापक रूप से ब्राजील की स्वदेशी जनजातियों के मुख्य समूह के नेता के रूप में जानी जाती है और अमेज़न गुआजारा की सदस्य है। सोनिया गुजाजारा एक ब्राजीलियाई स्वदेशी कार्यकर्ता, पर्यावरणविद और राजनीतिज्ञ है और ये रूस, कनाडा, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद क्षेत्रफल के हिसाब से दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा देश है और ये दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के लगभग आधे हिस्से को कवर करता है। अमेज़न वर्षावन, जिसे पृथ्वी का फेफड़ा माना जाता है, लंग्स ऑफ अर्थ कहा जाता है, इसका जो 60 परसेंट है ये ब्राजील के अंदर स्थित है। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, किसे जयपुर फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये मिला है अपर्णा सेन को।
सेकंड नंबर क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने कहा कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण किया है? तो ये ओडिशा के अंदर किया गया है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किन दो फ़िल्मों को ऑस्कर 2023 के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है? तो ये किया गया है कांतारा एंड कश्मीर फाइल्स को। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत का जो सबसे पॉल्यूटेड सिटी है ये कौन सी बनी है? तो ये बनी है दिल्ली। फाइव नंबर क्वेश्चन है, खेलो इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला खो खो लीग कहाँ आयोजित की जा रही है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये चंडीगढ़ के अंदर आयोजित की जा रही है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में कौन सा जो है ये शीर्ष पे रहा है? तो ये जापान इसके अंदर शीर्ष पे रहा है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, भारत का सबसे तेज भुगतान करने वाला ऐप कौन सा लॉन्च किया गया है? तो ये बना है पे रूप। बीस का करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये किया गया है कर्नाटका के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य की कोटा जनजाति ने अय्यनूर अम्मनूर त्योहार मनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये तमिलनाडु के अंदर मनाया गया है। टेन नंबर क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये किया जाएगा मुंबई के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर है। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष को लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये हिमाचल प्रदेश के अंदर जो है लॉन्च किया गया है। जो मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष है ये हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा राज्य के अंदर जितने भी निराश्रित बच्चे हैं और महिलाएं हैं उनको उच्च शिक्षा और अन्य सहायता प्रदान करने के लिए एक स्थापित कोष है। तो 20 का करेक्ट आंसर होगा। और यह है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। विंटेज वाहनों के लिए अलग पंजीकरण करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल होंगे। आई होप आपको सेशंस पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको सेशंस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.